जैहिन दोस्तो कैसे हैं आप सभी? सभी प्यारे भक्तों को हर हर महादेव दोस्तो आज के इस खास और इंफॉर्मिटीव वीडियो में मैं आपको हरिद दौर और रिसी केस यात्रा की संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं हरिद्वार और रिसी केस को एक साथ कवर करूँगा क्योंकि मैक्सिमम लोग हरिद्वार के साथ साथ रिसी केस को भी कवर करते हैं तो अगर आप भी हरिद्वार और रिसी केस दर्सन की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करेगा इस वीडियो में जानेंगे आप यहां तक कैसे पहुंचेंगे यहां पर रुखने के लिए होटल या धरमसाला कहां पर लेना चाहिए दर्सन और घूमने का सही तरीका क्या रहता है आप यहां पर कहां कहां घूम सकते हैं इस प को एडवाइस करूंगा आप अपनी यातरा को हरी द्वार से सुरू करें यहां पर दर्सन और घूमने के बाद में फिर आप रिजी केस के लिए जा सकते हैं यहां तक आने का जो सबसे अच्छा और सस्ता तरीका रहता है वो रहता है ट्रेन का हर प्रमुक इस्टेशन से आ आपको डिरेक्ट बस यहां तक के लिए मिल जाएगी और अगर आप अपनी प्राइवेट कार से आना चाहते हैं तो यह भी एक अच्छा उप्सन रहता है हरकी पौडी के पास में ही मेला मैदान के पास पार्किंग फैसिलिटीज आपको मिल जाती हैं वहीं बात करें फ्ला हम लोग पहुँच चुके हैं हरिद्वार और अब हम लोग जानते हैं कि आपको रुखने के लिए होटल या धरमसाला कहां पर लेना चाहिए दोस्तो ऐसे तो पूरे हरिद्वार में बहुत से होटल और धरमसाला बने हुए हैं लिकिन मैं आपको एड़्वाइस करूँग में आपको बहुत ही अच्छा सा होटल मिल जाएगा और अब हम लोग बात करते हैं आप हरिद्वार में कहां-कहां दर्शन कर सकते हैं और यहां पर कहां-कहां घूम सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम लोग चलेंगे मां गंगा के पावंजल में इसनान करने हरकी पौड़ी पर जो इस्टेशन से दो किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है यहां पर आप ब्रह्म घाट या घंटागर घाट पर इसनान कर सकते हैं यहां पर इसनान करने का विशेस महतु है देशी नहीं बिदेशों से भी बहुत से भक्त यहां पर इसनान करने के लिए आते हैं साम को य आप यहाँ पर आकर आर्थी में चरूर सामिल होई है। यहाँ पर दर्सन करने के बाद में अब हम लोग चलेंगे माता मंसा देवी जी के दर्सन करने के लिए। माता रानी का ये प्यारा सा मंदिर उपर पहाड़ी पर इस्तित है। यहां तक जाने के लिए आप सिडियों से जा सकते हैं या आप रोबे से भी जा सकते हैं, हरकी पॉडी से 200 मीटर की दूरी पर ही पैदल मार्क बना हुआ है, अगर आप सिडियों चड़ सकते हैं तो आप सिडियों से चले जाएए, पैदल मार्क से कुछी दूरी पर रोबे मा पेका टिकेट लेना रहता है। इन प्लेसेस के लिए आप आटो या इरिक्से का यूज़ कर सकते हैं आटो और इरिक्सा वाले आप से 300 से 400 रुपे का चार्ज करते हैं चार से 5 घंटे में सभी प्लेसेस घुमाने के बाद में आप जहां कहेंगे वहां पर आपको डॉप कर देते हैं सबसे पहले हम लोग चल करके आपको बहुत ज़्यादा चल लगेगा यहां पर दर्सन करने के बाद में अब हम लोग चलेंगे सांती गुंज दोस्तो यह आसरम बहुत ही विसाल और भब्बे बना हुआ है यह प्यारा सा आसरम गैतरी माता कुछ समर्पित है यहां पर आपने सुल्क में लंगर में सामिल हो सकते हैं साथी साथ अगर आप यहां पर रुखना चाहते हैं तो आप फ्री आफ कौश में यहां पर रुख भी सकते हैं दोस्तों यहां पर हिमाले भवन भी बना हुआ है जहां पर हिमाले का बहुत प्यारा से चित्रण किया गया है आप यहां पर जरूर आईए य यहाँ पर आपको बहुत यदर सांती और सकुन मिलेगा। यहाँ पर घूमने के बाद में अब हम लोग चलेंगे आगे। हम लोगों का अगला इस्थान है माता वैशनो देवी मंदिर। यहाँ पर गुफा के सरूप में माता रानी का बहुत ही प्यारा सा मंदिर बना हुआ है। साथी साथ और भी बहुत से देवी देपताओं के यहाँ पर मंदिर बने हुए है। यहाँ से सौ मीटर की दूरी पर भारत माता मंदिर भी बना हुआ है। ये साथ मंजिला मंदिर हरी दोर के प्रुमुह मंदिरों में माना जाता है। यहाँ पर लिफ्ट के माध्यम से आप सबसे पहले साथ में मंजिल पर आ जाएंगे, फिर हर तल में दर्सन करने के बाद में बारी बारी से आप नीचे आ जाएंगे। सबसे नीचे भारत माता की विशाल पृत्मा इस्तापित है आप यहां पर दर्संद जरूर करें। पास में ही स्री राम मंदिर भी बना हुआ है, आप यहां पर भी जाकर दर्संद कर सकते हैं। दोस्तो इन मंदिरों के अलावा आप कंखल साइड वाले मंदिर को भी कवर कर सकते हैं, कंखल साइड में भी बहुती प्रसिद और फेमस मंदिर बने हुए हैं। दोस्तो आपको हरिद्वार में कम से कम एक नाइट का इस्टेज जरूर करना चाहिए, जिससे आप आराम से हरिद्वार के सभी प्रमुक इस्तानों को कवर कर सकें, फिर अगले दिन और भी जितने प्लेसेज बचे हैं, उन सभी को कवर करेंगे, फिर दुपहर के बाद में अ 20-60 रुपय का किराय लगता है, वहीं दोस्तो अगर आप पहले रिसी केस आना चाहते हैं, तो आप आराम से पहले रिसी केस भी आ सकते हैं, रिसी केस में बहुत ही बेल कनेक्टेट बस इस्टेंड बना हुआ है, दिल्ली, हरियान, पंजाब और आसपास के राज्यों और सह पहरों से रिसी केस तक के लिए आपको सभी प्रकार की बसिस मिल जाती हैं, वहीं आप अगर ट्रेंड से आना चाहते हैं, तो यहाँ पर बहुत ही प्यारा सा योग नगरी रिसी केस रेलवेश टेशन भी बना हुआ है, तो आप आराम से ट्रेंड के मात्हिम से भी यहां त चाहिए, दोस्तो ऐसे तो पूरे रिसी केस में होटल और धरमसाला बने हुए हैं, मैं आपको एडवाइस करूँगा, आप बस इस्टेंड के आसपास होटल यह धरमसाला ले सकते हैं, वहीं आप अगर चाहें, तो राम जूला या लक्षमर जूला के पास में भी होटल यह धरमसाला ले सकते हैं, धरमसाला की रेट की बात करें, तो 800-1500 के बजट में बहुती अच्छा सा धरमसाला मिल जाएगा, वहीं होटल की रेट की बात करें, 1000-2000 के बजट में बहुती अच्छा सा होटल भी ले सकते हैं, वहीं आप अगर यहाँ पर फ्री में रुकना चाहत जब आप बीचो बीच में पहुंचेंगे तो आपको लगेगा कि आप किसी जूले पर खड़े हुए हैं। बीचो बीच पहुंचने पर यह जूला बहुत ज़्यादा तेजी से हिलता है। तो अब हम लोग राम जूला पार करके आ चुके हैं दूसरे किनारे पर। और अब ह अरती का आयोजन भी होता है। आरती में सामिल होने के लिए बड़ी संक्या में भीड यहाँ पर उपस्तित होती है। यहाँ पर परमार्थ निकेतन आस्रम भी बना हुआ है। यहाँ पर जरूर घूमिए। आपको यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। दोस्तों आप अगर यहाँ पर रुखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर free of cost में रुख भी सकते हैं वही पास में ही गीता भवन भी बना हुआ है ये भी बहुत ही अच्छा सा आस्रम है अगर आप यहाँ पर भी रुखना चाहें तो आप यहाँ पर भी आराम से free में रुख सक करने के लिए जो रिसी केस से लगभग 30 किलो मीटर की दूरी पर इस्तित है राम जूला टैक्सी स्टेंड के पास से ही आपको बुलैरो मिल जाती है जिसमें आने जाने का देड़ सो से दो सो रुपए चार्च करते हैं मंदिर में दर्शन कराने के बाद में आपको फिर से यहाँ पे ड्रॉप कर देते हैं नीलकंट महादेब जी का प्यारा सा मंदिर पहाड़ों के बीचों बीच में इस्तित है यह मंदिर अपनी विसेश मानिताओं के लिए बहुत ही फेमस है यहाँ पर दर्शन करने से आपकी सभी मनों कामनाई पूरी होती हैं। दोस्तो यह प्यारा सा मंदिर बहुत ही अद्बुत और भविसैली में बना हुआ है। जिसकी भविता देखकर आपका दिल और मन को बहुत ही ज़्यादा सांती मिलेगी। दोस्तोर इसी केस अपनी अडवेंचरेश एक्टिविटीज के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है। जो आप चाहें एक्टिविटीज कर सकते हैं। आप यहाँ पर तेरा मंजिला मंदिर में भी दर्शन कर सकते हैं। ये भी रिसी केस का बहुत प्रसिद और प्यारा मंदिर है जो लक्षमर जूला के पास में इस्तित है लेकिन इस टाइम पर लक्षमर जूला को कुछ समय के लिए बंद किया गया है तो आप राम जूला के पास से होते हुए इस प्यारे से मंदिर में पहुंच सकते हैं वहीं आप यहाँ पर बिटल्स आसरम में भी जा सकते हैं, साथी साथ तृवेडी घाट पर भी घूमने और दर्सन करने जा सकते हैं, तृवेडी घाट भी बहुत ही प्यारा इस्तान है, यहाँ पर भी साम को आरती का आयोजन होता है, यहाँ पर आरती में सामिल होने के लिए पूरणों पलेसेश की बात करें तो आपको कम से कम 3 डेज और 2 नाइट का प्लान बनाना चाहिए। अगर आप और भी घूमना चाहते हैं तो 4 डेज और 3 नाइट का भी प्लान बना सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं, हरिद दौर और रिसी केस आने का सबसे अच्छा समय कौम सा रहता है। दोस्तो ऐसे तो पूरे साल ही हरिद दौर और रिसी केस में भीड़ बाहर रहती हैं, लेकिन आप दिसंबर, जनवरी, फरवरी या मे और जून में यहाँ पर घूमने आ सकते हैं। यह टाइम यहाँ पर घूमने के लिए बेस्ट टाइम माना जाता है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं सबसे जरूरी कुईशन बजट की। दोस्तो अगर आप थ्री डेस और टू नाइट्स का प्लान बनाते हैं तो चार हजार से पांच हजार पर परसन के बजट में बहुत ही अच्छे तरीके से इन दोनों जगाओं को कवर कर लेंगे। वहीं दोस्तो अगर आपके बजट की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आप यहाँ पर बहुत ही बी आईपी होटल ले सकते हैं साथी साथ आप टैक्सी बुक करके भी इन सभी प्लेसेस को कवर कर सकते हैं। तो दोस्तो यहाँ पर मैंने आपको हरी दोर और रिसी केस यात प्लेसा लगा और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा। अगर आपको एजानकारी हेल्फ फुल लगी हो तो वीडियो को प्लीस लाइक जरूर करें साथी साथ अपने सभी फ्रेंड्स में जरूर से जरूर सेर करें। अगर अ में तब तक आप अपना और अपने परिवार का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। आपकी यात्रा सफल सुगम और मंगल मैं हूँ जहिन जय भारत।